Assalamu alaikum dear students of class 9th. Today we will read the second part of your play If I Were You. In this play there are two characters and they conversate each other, Mr. Gerard and Intruder. Intruder means जो घुसपैठी होता है, जो कमरे में दाखिल होता है with an intention that he will do crime. Dear students, अब if I were you जो टाइटल है ये कहता है कि काश if I were you, काश मैं आप होता, मतलब आप इसमें कौन होता है, जेरार्ड, आई इसमें इंट्रूडर इंट्रूडर होता है। इंट्रूडर जो होता है ये घुसपैठी होता है, ये कहता है कि मैं किसकी इमेज ले लूँ, जेरार्ड की इमेज ले लूँ, क्योंकि इंट्रूडर खुद एक क्रिमिनल पर्सन होता है। वो दुनिया से वो दुनिया से अब मतलब मतलब कोसों दूर भागता है, क्योंकि कहीं भी उसे पुलिस पकड़ लेती है, क्योंकि पुलिस हमेशा उसकी तलाश में होती है। इसीलिए वो किसकी आइडेंटिटी लेना चाहता है, जेरार्ड की लेना चाहता है। अब इन दोनों के दरमियान कन्वर्सेशन स्टार्ट होती है। फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा कि कन्वर्सेशन जो स्टार्ट हुई है, ये इसे कहता है कि मैं आपसे कुछ सवाल करूंगा ताकि मुझे इन्फॉर्मेशन गेन हो जाए और मैं आपका कत्ल करूंगा। अब हम देखेंगे ये उसके क्या कहता है कि मैं आपका कत्ल करूंगा। Now on page number 134 my dear students. अच्छा, उसे कहता है कि मैं आप मुझे आज आप अच्छा ऑडियंस मुझे मिला तो जो मेरी ये दलील सुन सके। जब मैं छोटा था तो मुझे जिप्सी लोगों ने उठा लिया था, खाना बदोश लोगों ने उठा लिया था, और बत्तीस साल बाद मैं इस एसेक्स कॉटेज में, तन्हा एसेक्स कॉटेज में आ गया हूँ। लोनली एसेक्स कॉटेज में मैंने जगह ली। गिराड कहता है, <clears throat> इंट्रूडर कहता है, कीप it your self, अपनी दलील अपने पास रखो, and just answer my question, मेरे सवालों का जवाब दो। You live here alone, आप यहाँ अकेले बैठे हो। वेल do you, क्या यहाँ आप अकेले हो, कोई और तो नहीं है? ये क्वेश्चन है इंट्रूडर का। गिराड कहता है, I am sorry, I thought you were telling me, मुझे मुझे आप मुझे माफ़ करो, I thought you are telling me, मुझे लग रहा है कि आप मुझे बता रहे हो, not asking मी, पूछ नहीं रहे हो। मतलब ये देखो सेंस कैसा है इस लाइन का, ये कह रहा है मुझे माफ़ करो, मुझे आप बता रहे हो ना कि पूछ रहे हो। You live here alone, आप यहाँ अकेले रहते हो। अच्छा, अ क्वेश्चन ऑफ इन्फ्लेक्शन, मतलब ये गर्दिश आवाज़ का क्वेश्चन है। Your voice is unfamiliar, आपकी जो आवाज़ है ये अनजान आवाज़ है, मतलब आपकी आवाज़ से पता चलता है आप अजनबी इंसान हो। मतलब इन्फ्लेक्शन इसमें ये है कि आप पूछ नहीं, आप बता रहे हो, पूछ नहीं रहे हो। इंट्रूडर विद एम्फेसाइज, वो जोर देता है, do you live here alone, क्या आप यहाँ अकेले रहते हो? इन्फ्लेक्शन मीन्स मतलब इसे जोर देता है, मतलब अच्छे से अच्छे से इसे नहीं पूछता है। इंट्रूडर कहता है, गिरार्ड कहता है and if I don't answer अगर मैं आपका जवाब नहीं दूंगा। गिरार्ड कहता है I think good sense is shown more in the ability to avoid pain than in the mere desire to do so. Why do you think mister? Gerard कहता है I think good sense is shown more in the ability, मेरे ख्याल में दर्द से बचने की सलाहियत में अच्छी समझदारी का मुजाहिरा सिर्फ इसकी ख्वाहिश को बचाने का है। मतलब समझदारी यही है, एबिलिटी यही है, मतलब सलाहियत यही है, मैं आपको सवालों का जवाब दूं। What do you think mister, आप क्या समझते हो मिस्टर? इंट्रूडर का इंट्रूडर कहता है नेवर माइंड my name, मेरा नाम मत लो, मेरा नाम से आपको कुछ नहीं है। I like your betters, I like yours better, मैं आपसे ज़्यादा जानता हूँ। Mister Gerard, what are you, what are your Christian names, आप अपने क्रिश्चियन नेम बताओ, आपके क्रिश्चियन नाम क्या है, किस नाम से आपको पुकारते हैं? गिरार्ड बताता बताता है विंसेंट चार्ल्स, मेरा जो क्रिश्चियन नाम है वो विंसेंट चार्ल्स है। Intruder, do you run a car, क्या आप एक कार चला सकते हो? इन गिरार्ड कहता है नो, मैं नहीं चला सकता। इंट्रूडर, that is lie, आपने झूठ बोला। You are not dealing with a fool, आपका जो डील हो रहा है वो एक वो एक बेवकूफ़ से नहीं हो रहा है। I am as smart as you, मैं आपसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ। एंड स्मार्टर, बहुत ज़्यादा smart. And I know you run a car, आप एक कार चलाते हो। Better be careful wise guy, आप होशियार रहो वाइज गाय, मेरे सवालों को अच्छे से जवाब दो, गलत मत देना। गिरार्ड कहता है are you American, क्या आप अमेरिकन हो? और is that merely a clever clear clever imitation, या आपने कभी या आपने कोई कॉपी की है अंग्रेज़ बनने की, अमेरिकन बनने की? इंट्रूडर कहता है listen, this gun is not toy, ये जो रिवॉल्वर मेरे हाथ में है ये खिलौना नहीं है। I can hurt you without killing you, मैं आपका नुकसान पहुंचाऊंगा लेकिन मैं आपका नुकसान पहुंचा सकता हूं लेकिन मारूंगा नहीं। And still get my answers, और मैं अपने जवाब तलब कर सकता हूँ। गिरार्ड कहता है ऑफकोर्स, बेशक, if you put it like that, अगर आप इसे ऐसे रखोगे, I will glad to assist you, मैं खुश हो जाऊंगा, मैं आपका मददगार बन जाऊंगा, मैं तैयार हूँ। I do possess a car, मेरे पास एक कार है, मैं एक कार की तहवील रखता हूँ, मतलब मेरे पास एक कार की मिल्कियत है। And it is in the garage round the corner, वो उस कोने में, कार वो उस गैराज के कोने में है। Intruder, that is better, do people often come out here, क्या यहाँ लोगों का अक्सर आते जाते हैं, क्या यहाँ लोग अक्सर आते जाते हैं, मुझे इस सवाल का जवाब बताओ। गिरार्ड कहता है वेरी रेयरली, कभी कभार। Surprisingly few people take the trouble to visit me, हैरानगी की बात यह है कुछ लोग यहाँ आते हैं और वो मुझसे क्या दुखी होकर चले जाते हैं। There is the baker, यहाँ एक नानवाई है, एंड अ ग्रीन ग्रॉसर, एक सब्जी फरोश भी है of course. And then there is milk man quite charming, यहाँ एक दूध वाला भी है, गवाला भी है, वो बहुत चार्मिंग है, खूबसूरत है। But no one so interesting as yourself, लेकिन आज तक यहाँ कोई दिलचस्प ऐसा किरदार नहीं आया है जैसे आप आए हो। Intruder, I happen to know that you never see Trades people. मुझे ये मालूम हुआ कि आप ट्रेड्स पीपल से नहीं मिलते हो, मतलब स्मॉल ट्रेड्स वाले लोगों से आप नहीं मिलते हो, ये मुझे मालूम हुआ है। Gerard, you seem to have taken a considerable amount of trouble. मुझे लग रहा है कि आपको काफ़ी हद तक परेशानी हो गई होगी मेरा इल्म जानने में, मतलब मेरा खदोखाल जानने में आपको काफ़ी मुश्किलातों का सामना करना पड़ता होगा, पड़ा होगा। Since you know so much, आप बहुत ज़्यादा जानते हो अबाउट मी, मेरे बारे में। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको काफ़ी हद तक परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा मेरे बारे तक पहुंचने में। Won't you say something about yourself, अपने बारे में कुछ नहीं कहोगे? You have been so modest, आप बड़े नरम दिल हो ना। Modest means down to earth, मतलब आप भड़कीले नहीं हो, आप डाउन टू अर्थ हो, आप अपने बारे में कुछ नहीं कहोगे। इंट्रूडर कहता है I could tell you plenty, मैं आपको अपने बारे में काफ़ी कहूँगा, टेंशन मत लो। You think you are smart, आप सोचते हो आप स्मार्ट चालाक हो, but I am but I am the top of the class round here, लेकिन मैं यहाँ इन लोगों में से सबसे ऊपर हूँ, मतलब मैं चालाक लोगों में से सबसे ज़्यादा चालाक हूँ यहाँ पे। I have got brains, मेरे पास दिमाग है, एंड I use them, मैं उस दिमाग को यूज़ करता हूँ। That is how I got where I have, इसीलिए मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ, आप तक पहुँच गया हूँ, क्योंकि मैंने ब्रेन का इस्तेमाल किया है। गिरार्ड कहता है and where precisely have you got, छोटी सी बात यह है, प्रिसाइसली मीन्स मुद्दत मुख्तसरन, have got, I don't require a great brain to break into my little cottage. ये इसमें एक दिमाग वाली की कोई बात नहीं है, दिमाग लड़ाने की कोई बात नहीं। आप मेरे कॉटेज में दाखिल हो गए हो, मेरी खिड़की तोड़ के मेरे कमरे में आ गए हो, इसमें कौन दिमाग लड़ाने की कोई बात नहीं है। इंट्रूडर कहता है when you know why I have broken into your little cottage, जब आप जान जाओगे इसने मेरी खिड़की क्यों तोड़ी, मेरे घर का कम मतलब घर मेरे मेरे घर के अंदर क्यों दाखिल हो गया, जब आप ये जान लोगे you will be surprised, आप हैरान हो जाओगे। And it won't be pleasant surprise, ये अच्छी सरप्राइज नहीं होगी उस वक्त, क्योंकि ये उसे मारना चाहता है। अब कहता है Gerard, with you figuring so largely in it, मतलब हाँ मैं समझ सकता हूँ, that is अनअंडरस्टैंडेबल, मतलब जो मैं समझ सकता हूँ आप यहाँ क्यों आ गए हो, ये मेरी मतलब परे है, ये बात मेरी सबसे हटके है। अनअंडरस्टैंडेबल मतलब मैं ये नहीं समझ सकता हूँ आप मेरे कमरे में क्यों आए हो। By the way what particular line of crime do you embrace, ये मुझे बताओ। Embrace, embrace, embrace means to do something. आप ये बताओ किस लाइन के चोर हो आप, किस लाइन के क्रिमिनल हो आप, आप कौन सी क्राइम करते हो। Or aren't you a specialist, और क्या आप स्पेशलिस्ट नहीं हो, मतलब कौन किस लाइन के चोर हो आप, क्या क्या चोरी करते हो, मतलब कितने बड़े चोर हो आप, या आप स्पेशलिस्ट नहीं हो, या आपने कभी चोरी नहीं की।
इंट्रूडर बताता है my speciality is jewel robbery मेरी जो स्पेशलिटी है, मैं ज्वेल्स चोरी करता हूँ, हीरे जवाहरात की चोरी करता हूँ। You car your car will be your car will do me a treat जो आपकी जो कार है वो मेरे लिए गिफ्ट साबित हो सकती है ट्रीट साबित हो सकती है। It is certainly a dandy bus dandy bus mean stylish bus fashionable bus क्योंकि ये एक स्टाइलिश बस है, मैं इसी को चोरी करूँगा। Gerard I am afraid jewels are few यहाँ पे ज्वेल्स ज़्यादा नहीं है and far between in the wilds of Essex क्योंकि ये एसेक्स जो है ये दूर दराज एक जंगल है। दूर दूर तक यहाँ ज्वेल्स की कोई बात ही नहीं है। आप यहाँ क्यों ज्वेल्स देखने आए हो? यहाँ दूर दूर तक ज्वेल्स की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये जो वाइल्ड्स ऑफ एसेक्स है, ये जंगल है, जंगल। इंट्रूडर कहता है so are the cops I can retire here nicely for a little while ऐसा ही मानो मतलब यहाँ पुलिस वाले भी नहीं होंगे। जैसे ही यहाँ हीरे जवाहरात नहीं है सो आर द कॉप्स और यहाँ पे पुलिस वाले भी नहीं है। I can retire here nicely for a little while मैं यहाँ से आराम से चैन से चैन से रह, रह सकूँगा क्योंकि मुझे पुलिस का कोई डर नहीं होगा। Gerard you mean to live with me क्या आप यही चाहते हो कि आप मेरे साथ रहोगे? A trifle sudden isn't it क्या ये एक छोटी मोटी लड़ाई नहीं होगी कि आप बिना वजह मेरे कमरे में रहोगे? You have not been invited आपको मैंने इन्वाइट भी नहीं किया आपको कह रहे हो मैं यही रहूँगा। Intruder you won't be here long so आपको ज़्यादा देर यहाँ नहीं रहना है। I don't trouble to ask मैं आपको परेशान नहीं करूँगा ये क्या पूछने के लिए। मतलब आपको मैं ज़्यादा देर यहाँ नहीं रुकने दूँगा क्योंकि ये इसे मारना चाहता है। Gerard what do you mean आप क्या कहना चाहते हो? Intruder this is your big surprise ये आपके लिए बड़ी हैरानी की बात है। I am going to kill you मैं आपको मारूँगा। मैं आपको मारना चाहता हूँ। That is a big surprise for you turn the page mind Gerard a little harsh isn't it क्या ये र्यूडनेस नहीं है? क्या ये सख्त दिली नहीं है आप मुझे मारोगे? Intruder with heavy sarcasm sarcasm means जो लफ्ज़ एक होगा लेकिन उसका मायने कोई और होगा। अपोजिटनेस जिसे हम बोलते हैं सरकैसिम या I will be sorry to do it मुझे माफ़ करना, मैं एक काम करूँगा। I have taken a fancy to you मतलब लेकिन मुझे आप पसंद आने लगे हो। But it isn't just got to be done लेकिन ये करना ही करना है, मुझे आपको मारना ही मारना है। This is sarcasm here मुझे आप पसंद आने लगे हो। ये सरकैसिम है मतलब मुझे आप पसंद आने लगे हो इसलिए आपको मारना ही मारना है। गिराड कहता है why add murder to you to your other crimes मतलब अगर आप कोई और क्राइम करते हो तो मर्डर क्यों करोगे आज? It is a grave step you are taking it is a serious step you are taking आप पर्ल्स आप हीरे जवाहरात को चोरी करते हो तो करो तो आप आज कत्ल क्यों करना चाहते हो? It is a serious step you are taking मतलब एक सीरियस स्टेप आज आपने उठाया। It is not good for you इंट्रूडर कहता है I am not taking it for fun मैं मज़ा के लिए कत्ल नहीं कर रहा हूँ। I have been hunted long enough मेरी पुलिस पीछे पड़ी है बहुत देर से, वो मुझे ढूंढ रहे हैं। I am wanted for murder already मतलब मैंने पहले ही कत्ल किए हैं। And they can't hang me twice वो मुझे दोबारा ट्वाइस दोबारा फांसी नहीं देंगे। मतलब मैं अगर दस कत्ल करूँगा, एक ही बार फांसी होगी। दो कत्ल करूँगा, एक ही बार फांसी होगी। और एक ही कत्ल करूँगा, एक ही बार फांसी होगी। They hang they don't hang me twice मतलब दोबारा मुझे फांसी नहीं दे सकते। इसीलिए। <clears throat> इंट्रूडर कहता है I have got freedom Gerard कहता है you are planning a gracious double gracious double means to do something without reason मतलब आप मेरा, मुझे मारना चाहते हो, लेकिन इसका वजह कोई नहीं है। So to speak admit you have nothing to lose so to speak अब ये कहना चाहता हूँ एडमिट यू हैव मैं तस्लीम करता हूँ एडमिटेड मैं ये तस्लीम करता हूँ you have nothing to lose आप कुछ मतलब आप कुछ खाओगे नहीं। मतलब मेरे मरने से आपको कुछ नहीं होगा। But what have you to gain लेकिन ये बताओ, आप क्या कमाओगे? आप क्या जीत पाओगे? मेरे मेरे admitted I have nothing to lose मतलब आपको कोई नुकसान नहीं होगा मेरे मरने से, लेकिन ये भी बताओ कि आपको नफ़ा क्या होगा मेरे मरने से। Inter thanks my dear student this was the part number second. Inshallah Rahman tomorrow we will complete this. Thank you.